तो चलो बच्चों इस वाले प्रॉब्लम को देखो। इसमें बेसिकली क्या कर रहे हैं कि एक सैटेलाइट है, सैटेलाइट का खुद का मास कितना है 1000 kg, suppose to orbit at the height 2000 kilometre above the earth surface, ठीक है। अब ये कहते हैं कि स्पीड निकालो अर्थ के और सैटेलाइट की, सैटेलाइट की काइनेटिक एनर्जी निकालो, पोटेंशियल एनर्जी निकालो, टाइम पीरियड निकालो, मास ऑफ अर्थ इतना लेना है। और बाय डिफ़ॉल्ट अर्थ की जो रेडियस है वो 6400 किलोमीटर मैं लूँगा, या 6400 इंटू टेन की पावर थ्री मीटर मैं कंसीडर करूँगा। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि अर्थ ये है अपनी अर्थ, और ठीक है, इसको मैं अर्थ को मैं ऐसे बना देता हूँ। तो ये बेसिकली एक छोटा सा अर्थ है, ठीक है। इस अर्थ के अराउंड अर्थ को मैं थोड़ा और बड़ा बना देता हूँ, ये है अर्थ। तो ये इसको जो मैं बनाया हूँ, ये वाला जो गोला है, ठीक है, ये this circle, this circle is basically यहाँ पर देखोगे तो हाँ, ये जो सर्कल है, ये जो सर्कल है वो अर्थ है, अर्थ, और ये इसके अंदर सैटेलाइट मूव कर रहा है, ठीक है। और ये रेडियस आर है और ये जो हाइट है वो एच है, ठीक है। तो आर्बिट की रेडियस कितनी हो जाएगी, ये वाली जो रेडियस है वो है आर्बिट, आर जो होता है वो आर्बिट है, तो आर्बिट जो होता है एच प्लस आर के इक्वल हो जाएगा। तो एच कितना है टू थाउजेंड, टू थाउजेंड और आर सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड, तो ये आठ eight thousand four hundred kilometre basically this is orbit. या इसको मैं लिख सकता हूँ eight thousand four hundred kilometre ten की पावर थ्री मीटर, ठीक है। या इसको मैं और अच्छे से लिख सकता हूँ, हम्म, ये तीन और ये तीन, eight point four in eight point four और यहाँ से इंटू टेन की पावर सिक्स मीटर, ठीक है ना। पॉइंट मतलब एक टेन से डिवाइड कर दोगे तो this is the what, this is basically कुछ नहीं, ये रेडियस है। अब सबसे पहले एक एक चीज़ कैलकुलेट करते हैं। मास यहाँ पे दिया हुआ है, तो बेसिकली एक एक चीज़ अगर कैलकुलेट करना यहाँ चाहोगे तो ये बेसिकली तुम देखोगे सबसे पहला जो कैलकुलेशन करना है वो क्या करना है भाई, ऑर्बिटल वेलोसिटी। तो अगर ऑर्बिटल वेलोसिटी कैलकुलेट करना है तो सैटेलाइट की ऑर्बिटल वेलोसिटी का फार्मूला सबको याद है, orbital velocity is G M over small R under root, this is orbital velocity. तो ऑर्बिटल वेलोसिटी जी की वैल्यू रख दो यहाँ, तो जी की वैल्यू six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन और मास ऑफ द अर्थ, तो मास ऑफ अर्थ दिया होगा तो सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर और ये केजी में है, हाँ, तो सिक्स इंटू टेन की power twenty four divided by radius. तो रेडियस अभी हम लोग कैलकुलेट करके आए हैं eight point four into ten की पावर सिक्स, और ये सब कुछ अंडर रूट है, तो ये सब कुछ अंडर रूट है। फाइनली जब ऑर्बिटल वेलोसिटी कैलकुलेट करोगे तो ये जो वैल्यू आती है वो आती है six point nine kilometre per second या, अ, six nine zero zero by, अ, वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो मीटर पर सेकेंड। तो ये दोनों ऑप्शन हमारे पास, आ, मतलब ये दोनों इसका पहला जो पार्ट है वो सॉल्व हो गया। तो अब जब पहला पार्ट हो गया तो दूसरा पार्ट सॉल्व करना बहुत ही आसान है। तो दूसरे पार्ट में ये क्या करते हैं, चलो उसको देते हैं पार्ट बी। तो पार्ट बी में क्या निकालना है, काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी सैटेलाइट की क्या होती है भाई, काइनेटिक एनर्जी होती है हाफ एम वी स्क्वायर। तो हाफ और मास ऑफ द सैटेलाइट रख दो, तो सैटेलाइट का मास कितना है, तो सैटेलाइट का मास है वन थाउजेंड और ऑर्बिटल स्पीड, ये जो स्पीड होगी orbital speed, orbital six nine zero zero, इसका स्क्वायर आ गया यार। तो फाइनली ये जो कैलकुलेशन है वो तुम कर लेना। तो two point three eight into ten की power two point three into eleven joule, this is the kinetic energy of the satellite. तो काइनेटिक एनर्जी इतनी होती है सैटेलाइट की। अब बात करो जो पोटेंशियल एनर्जी है, तो पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो काइनेटिक एनर्जी की टू टाइम्स होती है, ठीक है। तो जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो काइनेटिक एनर्जी, जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो काइनेटिक एनर्जी की टू टाइम्स काइनेटिक एनर्जी के इक्वल होती है। मतलब, उम, two into two point three eight into ten की पावर इलेवन, मतलब ए आ जाएगा, ए आ जाएगा, आ, सिक्स और, ए, देखो, ए, सिक्स और ये सेवन और पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर इलेवन। तो यहाँ से तुम देखोगे तो ये बेसिकली फोर इंटू टेन की पावर सिक्स इलेवन, ये जो है बेसिकली इसका टू मैग्नीट्यूड, लेकिन ये निगेटिव होती है। तो आप ऐसे, अगर नहीं आप ऐसे समझ में आ रहा है तो पोटेंशियल एनर्जी आप फार्मूले से, या दूसरा मेथड है कि आप फार्मूला लगा दो भाई, तो फार्मूला लगा दोगे तो यहाँ से देखो फार्मूला लगा दोगे तो क्या होगा, फार्मूला लगा दोगे तो potential energy minus G mass of the earth mass of satellite और रेडियस आर, तो minus G six point six seven into ten की पावर इलेवन और फाइनली मास, अ, सैटेलाइट का mass six into mass of earth twenty four और mass of satellite one thousand divide कर देना। तो डिवाइड कर दोगे कितने से, तो eight point four into ten की पावर ये सिक्स का होल स्क्वायर, तभी भी आपको ये ही सोल्यूशन मिलेगा। और ये जो है फाइनली इसको काट कूट के equal to four point seven six into ten की पावर इलेवन जूल ये आ जाएगा, जो कि निगेटिव आएगा। It must be negative, potential energy bounded होता है तो निगेटिव। दूसरा तीसरा इसमें अब कैलकुलेट करना है टाइम पीरियड। तो तीसरा जो टाइम पीरियड सी, तो टाइम पीरियड किसी भी सैटेलाइट का जो टाइम पीरियड का स्क्वायर होता है, प्रोपोर्शनल टू आर की पावर क्यू। तो ये जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट होती है T square equal to constant के आर की पावर क्यू, कई बार इसको मैं डिराइव किया हूँ मेरे भाई। सेंटीपीटल को सेंटीपीटल को न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन से कंपेयर कर दो तो टाइम पीरियड का स्क्वायर केपलर्स कांस्टेंट ये जो होता है वो four pi square is equal to ये आ जाएगा G M is equal to R की पावर क्यू। अब कुछ नहीं करना है इसमें, ये केपलर कांस्टेंट की वैल्यू होती है, तो इस वाले सोल्यूशन में बेसिकली इस वाले फार्मूले में तुम्हें न्यूमेरिकल वैल्यू पुट कर देना है। तो न्यूमेरिकल वैल्यू कैसे पुट करोगे, तो वो तो हम बचपन से हमारे टीचर ने वही सिखाया भाई कैसे पुट करना है। तो four pi is equal to three point one four का स्क्वायर और डिवाइड कर दूंगा six point six seven into ten की पावर इलेवन, और मास, मास कितना आ जाएगा भाई, तो मास देखोगे तो सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर और रेडियस आर की वैल्यू जो आ जाएगी, radius R six point six seven mass आ जाएगा अर्थ का इतना, तो ये आ जाएगा रेडियस हम पहले ही कैलकुलेट कर लिए eight point four into ten की पावर सिक्स की पावर क्यूब। तो ये सब पूरी जो लंबी कहानी है, ये वाली लंबी कहानी, तो ये लंबी कहानी अगर कैलकुलेट कर लोगे, ठीक है, तो टाइम पीरियड आ जाएगा 2.12 आवर्स। तो this is basically solution of this problem. तो आई होप कि ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो thanks for watching this video. अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखो, मोटिवेटेड रहो।